नमस्कार दोस्तों, मैं आपको एक ऐसी चमत्कारी औषधि के बारे में बताऊंगा जिसके बारे में सुनकर आप लोग हैरान हो जाएंगे। जी हाँ दोस्तों, यह एक ऐसी चमत्कारी औषधि है जिसके प्रभाव से अनेकों प्रकार की समस्याओं तथा बाधाओं एवं ग्रहों तथा नकारात्मक ऊर्जा तथा भूत बाधा आदि को ठीक किया जाता है। तो दोस्तों चलिए हम बताते हैं इस दिव्य चमत्कारी औषधि का नाम। मित्रों, इस चमत्कारी औषधि का नाम है latjeera. जी हाँ दोस्तों, यह एक ऐसा तांत्रिक पौधा है जो कि अपने आप में बहुत ही अद्भुत है। इसमें अद्भुत प्रकार की अलौकिक शक्ति का वास होता है। मित्रों, इसको latjeera भी कहते हैं, साथ ही साथ इसको अपामार्ग के नाम से भी जाना जाता है तथा इसे दोस्तों अन्य नामों से भी जाना जाता है भाषा के आधार पर। मित्रों, यह जो वनस्पति है, यह जो चमत्कारी पौधा है, अपने आप में इतना अद्भुत है कि मैं आपसे क्या बताऊं। यह साधारण सा पौधा यदि आपको कहीं मिल जाए तो दोस्तों इसे आप जो है झाड़ी समझकर उखाड़कर फेंकने की गलती ना करें। यह पौधा बहुत ही दिव्य है और दोस्तों इस पौधे को लेकर के बहुत कम लोगों को जानकारी है, क्योंकि यह पौधा आसानी से मिल जाता है, लेकिन इसके बारे में सही जानकारी ना होने के कारण लोग इस दिव्य पौधे को बेकार समझते हैं, इसे झाड़ी समझते हैं। वैसे तो मित्रों इसके आयुर्वेदिक फायदे बहुत हैं, लेकिन दोस्तों मैं आपको इसके तांत्रिक प्रयोग बताऊंगा इस चमत्कारी तांत्रिक औषधि के। वैसे तो इसके आयुर्वेदिक फायदे भी हैं, लेकिन सबसे पहले मैं आपको इसके जो है विशेष बातों को बता देना चाहता हूं, फिर इसके बाद मैं आपको आयुर्वेदिक फायदे तथा इसके तांत्रिक फायदे बताऊंगा जो आपके ज्ञान में वृद्धि करेगा। मित्रों, अगर किसी भी वनस्पति से हमें लाभ लेना है, जी हाँ दोस्तों, तो उसको हमें जो है उस सही समय में उखाड़ना चाहिए, सही समय में प्राप्त करना चाहिए। कहने का अर्थ है दोस्तों, ऐसी कई प्रकार की दिव्य चमत्कारी औषधियां हैं जिनका एक समय सीमा होती है। अगर आप उन दिव्य चमत्कारी पौधों को सही समय सीमा पर उखाड़ते हैं तो दोस्तों इनके गुणों में कमी नहीं आती, इनमें जो शक्तियां होती हैं उनमें कमी नहीं आती है। जैसे दोस्तों यह latjeera का पौधा जिसे apamarg भी कहते हैं, इसे यदि आप दीपावली, अमावस्या या फिर दशहरा या फिर होली या फिर दोस्तों रवि कृतिका या स्वाति नक्षत्र में इसे उखाड़ के लाते हैं और इसका प्रयोग करते हैं तो दोस्तों आपको कई प्रकार की समस्याओं से छुटकारा मिलेगा। दोस्तों सबसे पहले हम इसके आयुर्वेदिक फायदे बताएंगे और बाद में इसके हैरान कर देने वाले तांत्रिक फायदे बताएंगे। लेकिन दोस्तों आप सभी से अनुरोध है कि अगर आप लोग इस साधारण से दिखने वाले पौधे के बारे में सही और सटीक जानकारी चाहते हैं तो दोस्तों इस वीडियो को पूरा और आखिरी तक देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा। क्योंकि दोस्तों मैं कोई भी जानकारी आपको लाता हूं तो विस्तार से बताता हूं, इसलिए मेरी वीडियो थोड़ी बड़ी हो जाती है। इसलिए मित्रों आप सभी से मेरी प्रार्थना है कि मेरी इस वीडियो को पूरा और आखिरी तक देखिएगा, क्योंकि दोस्तों आपको ऐसी ऐसी रहस्यमयी जानकारी दूंगा जो आपको कोई नहीं देगा और ना ही मिलेगी ऐसी जानकारियां। तो दोस्तों चलिए हम शुरू करते हैं। लेकिन इससे पहले मित्रों, अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटी को भी सही प्रकार से दबा लीजिए ताकि आप सभी हमसे जुड़ जाएं और जब भी हम भविष्य में किसी भी जानकारी के ऊपर वीडियो लेकर के आएंगे उसका संकेत आपको तत्काल मिल जाएगा, क्योंकि हम ऐसी जानकारी अपने चैनल के माध्यम से लाते रहते हैं। और हमारी वीडियो को भी लाइक करना ना भूले। और दोस्तों क्या होता है कि जब आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं और घंटी सही प्रकार से दबा लेते हैं तो आप हमसे जुड़ जाते हैं और जब भी हम कोई रहस्यमयी जानकारी आपके लिए लाते हैं समय पर आपको प्राप्त हो जाती है। और हमारी वीडियो को भी लाइक कर लीजिए और इसे शेयर भी ना करना भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए हम बताते हैं। सबसे पहले दोस्तों इसके आयुर्वेदिक कुछ फायदे बताते हैं और इसके कुछ चमत्कारी प्रभाव बताते हैं। मित्रों यह जो दिव्य औषधि है यह अपने आप में इतनी अद्भुत है कि मैं आपसे क्या बताऊं। जी हाँ दोस्तों, इसके माध्यम से आप जो है अपनी भूख पर, जी हाँ दोस्तों, आप अपनी भूख और प्यास पर काबू पा सकते हैं। जी हाँ, अगर आपको किसी साधना में बार बार भूख लगती है और आपकी साधना खंडित खंडित होती है तो तो दोस्तों आपको जो है इस साधना को जो है रोकने के लिए, जी हाँ दोस्तों, आप चाहते हैं कि जो भी आपकी साधना में जो रुकावट आ रही है, कहने का अर्थ है आपकी साधना में जो भी रुकावट आ रही है, जो भी समस्या आ रही है, आप उसको जो है ठीक कर सकते हैं। कैसे, वो मैं बताता हूं कि दोस्तों सबसे पहले कि अगर आप किसी लंबी साधना में लीन रहते हैं तो दोस्तों आपको भूख प्यास लगता है और इस भूख प्यास को रोकने के लिए दोस्तों आपको इस पौधे से उपाय करना, क्या करना, इस लट जीरे में जो इसके बीज होते हैं इनकी खीर बनाकर खानी है। ऐसा करने से आपको एक से दो महीना भूख नहीं लगेगी और आपकी साधना पूरी हो जाएगी और आपको कई प्रकार की तांत्रिक सिद्धियां प्राप्त होंगी। साथ ही साथ दोस्तों जिन जिन माता बहनाओं के, जी हाँ दोस्तों, जिन माता बहनों को जो है गर्भ की स्थिति है, यानी कि उनका जो है प्रसव काल चल रहा है, यानी कि उनका बच्चा होने की कगार पर है, तो दोस्तों ऐसी माता बहनों को दोस्तों ऐसे नक्षत्र पर इस अपामार्ग पौधे की जड़ को ला करके जो है काले डोरे में पिरो करके, यानी बांध करके अपने कमर में बांधने से दोस्तों आपको प्रसव जो प्रसव होता है वो अच्छे से हो जाता है, यानी आपका बच्चा अच्छे से पैदा हो जाता है। और दोस्तों फिर इसके बाद जो है इसे हमें तुरंत इसकी जड़ को कमर में से खोल देना चाहिए। और इसके बाद दोस्तों साथ ही साथ अगर आप जो है इसकी जड़ को, जी हाँ दोस्तों, अगर आप इसकी जड़ को अपने पर्स में तिजोरी में रखते हैं, कभी भी धन की कमी नहीं होती है और आपके घर में पैसा किसी न किसी बहाने से आता रहता है। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप लोग जो है इस दिव्य पौधे की जड़ का, जी हाँ दोस्तों, पाउडर, जी हाँ दोस्तों, अगर आप इस दिव्य चमत्कारी पौधे की पौधे की जड़ का चूर्ण, जिसको अंग्रेजी में पाउडर कहते हैं, आपको इस पौधे की जड़ का चूर्ण जो है बना लेना है, ठीक है। और बनाने के पश्चात दोस्तों आपको जो है क्या करना है कि इसको जो है गाय के देसी दूध में इसको जो है लगातार दो साल तक सेवन करना है। ऐसा करने से मित्रों आपके अंदर जो है मित्रों हाथी के समान बल आ जाएगा, आप बलशाली बन जाएंगे और आप बूढ़े नहीं होंगे, आप युवा के युवा रहेंगे। अगर आप इसका लगातार दो साल तक सेवन करते हैं और ब्रह्मचर्य का पालन करते हैं तभी ऐसा होगा और आप जो है दोस्तों चिरंजीवी हो जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों जो जो औरतें, जी हाँ दोस्तों, जो औरतें बांझ हैं, यानी कि जो आ, पुत्र को उत्पन्न करने में सक्षम नहीं है, उनके लिए दोस्तों एक और उपाय है ताकि उनको जो है उनको बालक की जो जो चाह है वो बालक की चाह पूरी हो जाए, अर्थात वो माँ बन सके। उनके लिए एक उपाय है। उन्हें क्या करना है मित्रों कि सबसे पहले जो है मित्रों कि वो एक ऐसे गाय को खोजें जिसका नया नया बछड़ा पैदा हुआ हो। जी हाँ दोस्तों, और आपको क्या करना है कि उस गाय का दूध लेना है जिसका बछड़ा जिसका बछड़ा पैदा हुआ है, और उस गाय के दूध को इस अपामार्ग के पौधे के जड़ के चूर्ण के साथ आधा चम्मच एक चम्मच मिला करके रोज सेवन करना है लगातार दोस्तों दो से छह महीना। आप देखेंगे कि वह स्त्री जो है दोस्तों पुत्र को धारण करने योग्य हो जाएगी, यानी कि दोस्तों वह गर्भवती हो जाएगी और उसका पुत्र बहुत दिव्य और तेजवान उत्पन्न होगा। साथ ही साथ दोस्तों और तो और अगर कोई मनुष्य इसकी जड़ को, जी हाँ दोस्तों, अंगूठी में अंगूठी में धारण करता है पिरो करके, यानी इसकी जड़ को एक मोती के समान बना करके और अपनी रिंग में धारण करता है, तो दोस्तों इससे जो है कई प्रकार के कलेश और ग्रह कटते हैं और इससे ग्रह शांत रहते हैं। यदि कोई मनुष्य, जी हाँ दोस्तों, इसकी जड़ को इसकी जड़ को दो हल्दी के साथ और दो कौड़ी के साथ बांध करके तिजोरी में रखता है रखता है तो दोस्तों कभी धन की कमी नहीं होती है, उसके पास अपार धन दौलत आता है। दोस्तों ये पौधा अपने आप में बहुत अद्भुत है। साथ ही साथ मित्रों आपको एक चीज और बता देना चाहता हूं कि दोस्तों मैंने आपको इसमें दोनों प्रयोग बताए हैं, तांत्रिक प्रयोग और आयुर्वेदिक प्रयोग। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप इसकी जड़ को, इसकी जड़ को अगर आप अच्छे से, जी हाँ दोस्तों, अच्छे से जला करके इसका धुआं दें अपने घर में, तो दोस्तों आपके घर में जो भी, जो भी नकारात्मक ऊर्जा होगी वो आपके घर से भाग जाएगी और आपके घर में मित्रों जो है सकारात्मक ऊर्जा बनी रहेगी। इसका हर रविवार और हर बुधवार को इसकी जड़ से अपने घर में धुआं करें, धुआं दें, तो इससे दोस्तों क्या होगा कि मित्रों आपके घर में जो भी नकारात्मक ऊर्जा होगी वो घर के बाहर निकल जाएगी, ऐसी मान्यताएं हैं। साथ ही साथ दोस्तों अगर आप इसकी जड़ को, जी हाँ दोस्तों, अगर इसकी जड़ को जो भी भूत पीड़ित व्यक्ति है उसके, उसके कमर में या उसके गले में बांधते हैं तावीज में भर करके, तो दोस्तों वो भूत बाधा से छुटकारा पा जाता है। लेकिन दोस्तों ध्यान रखिएगा, यह जो जड़ें हैं विशेष नक्षत्र में जो है दोस्तों आपको सही और विधि विधान से उखाड़ के लानी है, तभी यह प्रयोग करती है तीव्र गति से, अन्यथा यह दोस्तों प्रभावहीन हो जाती है। ठीक है, जो मैंने नक्षत्र बताया है उसी समय और उसी शुभ मुहूर्त में ही इसका प्रयोग करें, तभी लाभ होगा। इसको शुभ मुहूर्त में उखाड़ के रख लीजिए और समय आने पर कभी भी प्रयोग करिए, आपको फल बराबर मिलेगा। ये बहुत ही अद्भुत है। और अगर आप इसके पौधे को अपने घर के बाहर गमले में लगाते हैं तो दोस्तों आपके घर में किसी प्रकार की समस्या नहीं होगी, किसी भी प्रकार की समस्या नहीं होगी, धन भी आएगा और दोस्तों हर प्रकार के कष्ट कटेंगे। और दोस्तों अगर आप इस पौधे के नीचे एक दिया जला देते हैं तो दोस्तों सोने पे सुहागा माना जाता है। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों ये जानकारी आपको पसंद आई होगी। ऐसी जानकारी पाने के लिए आप सभी हमसे जुड़े रहें। दोस्तों यह जानकारी ऐसी जानकारी है जो आपके ज्ञान में वृद्धि करेगी। साथ ही साथ दोस्तों अगर किसी को, जी हाँ दोस्तों, अगर किसी को लगता है कि वह व्यक्ति जो है दोस्तों बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो रहा है, उसके शरीर में फुर्ती नहीं है और दोस्तों उस, उसके शरीर में एक अजीब सी अकड़न है, थकावट है और वो डिप्रेशन में रहता है, जी हाँ दोस्तों वो चिंता में रहता है, तो उसको क्या करना है दोस्तों कि इस पौधे का, जी हाँ दोस्तों, इस पौधे का, इस पौधे को आपको जो है क्या करना है कि इस पौधे को लेना है, ठीक है, और इस पौधे को सुखा करके इसका चूर्ण बना करके जो है मित्रों आपको जो है सुबह शाम, जी हाँ दोस्तों, सुबह शाम दोस्तों आपको बकरी के दूध के साथ लेना है। एक गिलास बकरी के दूध के साथ आप देखेंगे कि दोस्तों मात्र एक से तीन महीने में आपका शरीर हष्ट पुष्ट हो जाएगा, सारी कमजोरी नष्ट हो जाएगी, आपकी हड्डियों में जान आ जाएगी। और तो और दोस्तों मैंने इसमें दोस्तों आपको आयुर्वेदिक और तथा तांत्रिक दोनों प्रकार के प्रयोग बताए हैं। यह एक ऐसी औषधि है जो कि अपने आप में बहुत ही अद्भुत है। यह एक, यह एक ऐसी औषधि है जो कि आयुर्वेदिक भी है और तांत्रिक औषधि भी है। तो उम्मीद करता हूँ जानकारी पसंद आई होगी। धन्यवाद।